इस मड्यूल में हम सब फाइलम मायरेय पोडा की कलास डिपलो पोडा को डिसकस करेंगे डिपलो पोडा ग्रीक वर्ड डिपलोस टू फोल्ड पोडस फुट यानि इसके अंदर फुट जो है या इस यूजुली इन दी फॉर्म आफे टू पोडस इसके अंदर एक्सिलेंट इ एंसेस्टर्स जो है थे इस ग्रूप के लैंड में मौझूद थे इन डिवोनियन पीरियड एंड वर कंसिडर टू पी दा फॉस्ट टेरिस्ट्रियल एनिमल्स प्रेजंट ऑन दा लैंड मिली पीड्स जो हैं अगर इसके हम ट्रंक सेगमेंट्स देखें तो उनकी तादाद ग्यारा से लेके हंडर्ड तक है और यह सारे के सारे सेगमेंट्स जो हैं दे आर अल डिराइड फ्रॉम इंब्रियोलोजिकल एंड एवलूशनरी ट्यूएन ऑफ दी प्रिमिटिव मेटा मियर्स फिर इसके फ्यूएन के रिजल्ट में क्या होगा टू एपेंड़ेजिस बन प्यूएन जो है इस आलसो रिफ्लेक्टिट इंटर्नली बाइड़ तू गैंगलिया तू पेर्स ऑफ ऑस्टिया एंड तू पेर्स ऑफ ट्रेकियल ट्रंक्स पर एपरेंट सेगमेंट जदा तर मिली पोर्ट जो हैं अगर इनका क्रॉस सेक्शन देखा जाए तो दे विल ब इनके अंदर बहुत ज्यादा एंग्स मौजूद हैं अब यह एक्स जो है दे नॉर्मली प्ले रोल इन पुशिंग दा अगेंस दा सबस्टेटम एंड हैल्प दा मिली पीड तू बुल्डोज थू देर हैबिटेट मिली पीड जो है यह डिकेंग प्लांट मैटर के उपर फीड नहीं करते बलके यह अपने मेंडेबल्स को चुइंग के लिए यूज करेंगे पूड की और स् के मौट पाट्स जो है यह अगर उनको डिस्टर्ब किया जाए कुछ मिली पीड जो है रिपंगेने टोरियल ग्लैंड होंगे यह ग्लैंड जो है दे विल प्रोड्यूस नॉर्मली आर टॉक्सिन विच नोन एस हाइड्रोजन सायनाइड यह दूसरे अनिमल्स जो इनको अटैक करना चाहेंगे उनको रिपेल करेंगे यह यह थी स्टर्व झाट्रोजन के लावा एक प्रीकर्सर जो है यह एक प्रीकर्सर जो है थैट कैन बी स्टर्वर इंसटर्व इनसथे बॉड़ी ऑफ ता बिलिपीड वो एक and it is released in the form of a separate glandular compartment a kush millipedes you hand they also release repellents which will be dropped unharmed and decrease the chances that the same millipede can attack the body again and again which millipedes जो है, they normally transfer their sperms inside the female trunk appendages, gonopods जा spermatophores की शकल eggs जो है, वो फर्टिलाइज होंगे and then they will go the process of hatching after several weeks, इसके immatures जो है, they will require more legs and segments with each mold until they reach adulthood, this is the example of myriapoda class diplopoda here you can see its body this is the first segment this is the second segment and then segments are continuously adding on and on each segment the leg structure is present, this is the mouth and mouth is bearing the eyes, antenna mandibles and this is the mandible base so these are the myriapoda representing the class diplopoda showing its different characters onto the body how am I going to I do not compare it to the and I make sure to frame the